नमस्कार, मैं यतिन वर्मा, राष्ट्रपति रोवर, स्वागत करता हूं आप सबका हमारे YouTube channel scout guide academy पर। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया कि हम आगे आने वाले दिनों में क्वेश्चन आंसर से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस लेकर आएंगे, जिसमें कि आपको scouting for boys, history से रिलेटेड काफ़ी कुछ क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो आज से ही हम ये वीडियो सीरीज स्टार्ट करते हैं और आज हम स्टार्ट करेंगे scouting for boys से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स।
अध्याय फर्स्ट, स्काउट शिल्प, स्काउट क्राफ्ट। Kathanak फर्स्ट, स्काउट का कार्य। क्वेश्चन फर्स्ट, किम की कहानी किसने लिखी? A Rudyard Kipling, B Shakespeare, C Albert, D none of these. Answer Rudyard Kipling. Question second, Kim का पूरा नाम? A Kevin, B Col Nicholas, C Camille, D Kimball O'Hara. Answer Kimball O'Hara. Question third, Kim के पिता किस रेजिमेंट में थे? A Indian, B British, C Irish, D American. Answer Irish. Question fourth, Kim किसके साथ उत्तर Bharat की यात्रा की? A Pujari, B Baden Powell, C Eduardo, D ऊपर के सभी। Answer Pujari. Question fifth, mister Lurgan कौन थे? ए शिक्षक, बी सरकारी खुफिया विभाग के सदस्य, सी राजनीतिज्ञ, डी ऊपर के सभी। आंसर सरकारी खुफिया विभाग के सदस्य। क्वेश्चन सिक्स, मैफकिंग के युद्ध में बेडन पावेल के साथ कितने प्रशिक्षित सेना थी और कितने बिना प्रशिक्षित सेना थी? ए सात सौ और तीन सौ, बी छः सौ पचास और तीन सौ पचास, सी नौ सौ और सौ, डी नौ सौ पचास और पचास।
आंसर सात सौ और तीन सौ। अध्याय स्काउट क्राफ्ट, कथानक सेकंड, स्काउट क्या करते थे। क्वेश्चन फर्स्ट, scouts को किसके समान माना गया है? ए शूरवीरों, बी राजा, सी सहायक, डी ऊपर के सभी। आंसर शूरवीरों। Question second, the Elsdon murder कहानी कहाँ की है? ए उत्तरी America, B Africa, C Spain, D England के उत्तर। आंसर इंग्लैंड के उत्तर। क्वेश्चन थर्ड, एल्सडन मर्डर कहानी में हत्या किसकी थी? A Margaret, B Shrimati Elsdon, C Shri Elsdon, D Alice. Answer Margaret. Question fourth, हत्यारा कौन था? A Khan Bahadur Willie Winter, B Robert Hill, C James, D Peterson. Answer Khan Bahadur Willie Winter. Question fifth, हत्यारे को किसने देखा? A David, B Robert Hindmarsh, C Rocky Smith, D इनमें से कोई नहीं। Answer Robert Hindmarsh. Question six, हत्यारे को फांसी कहाँ दी गई? A Newcastle, B New Zealand, C American court, D Stockholm court. Answer Newcastle. Question seventh, कथानक दो के बारे में सही चुनिए। ए खुले में रहना वुडक्राफ्ट, एल्सडन हत्या। बी शिष्टता जीवन बचा रहा है। सी शूरवीरों का कोड, सहनशीलता, अपने देश से प्यार। डी ऊपर के सभी। आंसर ऊपर के सभी। कथानक थर्ड, स्काउट बनना। क्वेश्चन फर्स्ट, एक स्काउट बनने के लिए उसको कौन सा टेस्ट पास करना होगा? A first foot, B tender foot, C liver foot, D upper foot.
Answer tenderfoot. Question second, scout आदर्श वाक्य बी प्रिपेयर्ड का क्या तात्पर्य है? ए दिमाग में तैयार रहें, be prepared in mind. B शरीर में तैयार रहें, be prepared in body. C A और बी दोनों। डी केवल B. Answer both A and B, A और बी दोनों। क्वेश्चन थर्ड, स्काउट बैज में एरोहेड किसका प्रतीक है? ए नक्शे पर उत्तर, बी दिशा सूचक यंत्र, सी सही दिशा और ऊपर की ओर, D all of the above. Answer D all of the above. Question fourth, क्या सब देश का स्काउट बैज एक जैसा होता है? ए कुछ का वही कुछ का अलग, बी सभी का वही, सी सबका अलग अलग, डी क्षेत्रवार वही। आंसर सबका अलग अलग। क्वेश्चन फिफ्थ, स्टाफ क्या है? ए स्काउट शिक्षक, बी स्काउट रस्सी, सी स्काउट लाठी, डी गैजेट। आंसर स्काउट लाठी। क्वेश्चन सिक्स, जब एक नया स्काउट ट्रूप में शामिल होता है उसको टोपी और स्टाफ कौन प्रदान करता है? A scout master, B assistant scout master, C patrol leader, D troop leader. Answer assistant scout master. Question seventh, scout वर्दी किससे मिलती जुलती है? ए दक्षिण अफ्रीकी सिपाही, B British army, C American constabulary, D none of the above. Answer दक्षिण अफ्रीकी सिपाही। क्वेश्चन एट्थ, स्काउट स्टाफ का क्या काम होता है? ए गर्दन का सनबर्न से बचाने के लिए, बी पट्टी, सी आपातकालीन रस्सी, D all of the above.
Answer D all of the above. Question ninth, scout staff पे क्या लिखा जाता है? ए प्रतिज्ञा, बी नियम, सी कुछ नहीं, डी स्काउट की उपलब्धि। आंसर स्काउट की उपलब्धि। क्वेश्चन टेंथ, स्काउट की स्टाफ हाइट कितनी होती है? ए कान तक, बी नाक तक, सी सिर तक, डी छः फीट। आंसर नाक तक। अध्याय फर्स्ट स्काउट क्राफ्ट, Kathanak फोर्थ स्काउट दल, scout patrols. Question first, patrol की दक्षता और स्मार्टनेस की जिम्मेदारी किसकी होती है? A troop leader, B patrol leader, C assistant patrol leader, D scout master. Answer patrol leader. Question second, मान सभा कोर्ट ऑफ ऑनर का दूसरा नाम? A patrol leaders council, B senior meeting, C A और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। Answer patrol leaders council. Question third, patrol system का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है? A court of honour, B patrol leaders council, C A और बी दोनों, डी ए और बी दोनों नहीं। आंसर ए और बी दोनों। क्वेश्चन फोर्थ, स्थायी समिति स्टैंडिंग कमेटी कौन सी है? A court of honour, B scout master की मीटिंग, सी स्काउट मास्टर और ट्रूप लीडर की बैठक, डी ऊपर के सभी। Answer court of honour. Question fifth, thirty third London troop में जो पांच पेट्रोल के नाम रखे गए थे उनका सही क्रम चुनिए। A the curlews, the bulldogs, the owls, the bats and cats. B curlews, ostrich, pigeon, bats, cats. C cow, ostrich, cat, bulldogs, parrot. D parrot, cow, dog, tiger.
Answer the curlews, the bulldogs, the owls, the bats and cats. Question six, उत्तरी गोलार्ध में सर्दियों के लिए खेल। ए आर्कटिक अभियान, बी हिमदुर्ग, सी साइबेरियाई आदमी शिकार, डी ऊपर के सभी। आंसर ऊपर के सभी।
अध्याय सेकंड, बाहरी कार्यवाही, Kathanak फिफ्थ, खुले में जीवन। क्वेश्चन फर्स्ट, दक्षिण अफ्रीका में पहला कबीला कौन सा था? ए जुलू, बी जाल, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर जुलू। क्वेश्चन सेकंड, दक्षिण अफ्रीका में जब एक लड़का योद्धा बनने के लिए योग्य हो जाता है तो उसके कपड़े उतरवाकर कौन से रंग से उसकी बॉडी को पेंट किया जाता था? A red, B green, C blue, D white. Answer white. Question third, Zulu लोगों को लड़के से मर्द बनने के लिए किस रूप में देखा जाता है? ए चट्टाईमय लड़का, बी युवा योद्धा, सी रिंग कॉप रिटर्न, डी ऊपर के सभी। आंसर ऊपर के सभी। क्वेश्चन फोर्थ, किस यू एस के president ने लंदन में बॉय scouts को देखकर ये कहा, play hard work hard? A Theodore Roosevelt, B Barack Obama, C James Brockovich, D Stephen Harrison. Answer Theodore Roosevelt. Question fifth, दक्षिण अमेरिका में यज्ञ जनजाति के लोग योद्धा बनने के लिए कौन सी परीक्षा पास करते थे? ए दक्षिण अफ्रीका के समान, बी भाले को उसके जांघ में गहराई तक चलाएं और दर्द के बावजूद हर समय मुस्कुराएं, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं।
आंसर, भाले को उसकी जांघ में गहराई तक चलाएं और दर्द के बावजूद हर समय मुस्कुराएं। क्वेश्चन सिक्स, एक पुराना कैनेडियन स्काउट और ट्रैपर बिल हैमिल्टन ने book लिखी जिसमें the dangers of adventurous life of the early pioneer के बारे में बताया। किताब का नाम? A my sixty years, B my fifty years, C my forty years, D my thirty years. Answer my sixty years. Question seventh, exploring के लिए कौन से मैप बेहतर हैं? ए स्थलाकृत नक्शा, बी एक इंच आयुत सर्वेक्षण नक्शा, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर ए और बी दोनों। क्वेश्चन एट, एक ही रस्सी से पर्वतारोहण करते हुए दो व्यक्ति के बीच में कितनी दूरी होनी चाहिए? A fourteen feet, B sixteen feet, C twelve feet, D thirteen feet. Answer fourteen feet. Question ninth, hill को देखने के लिए कभी कभी महीन रेखाएं जो पहाड़ी की चोटी से सूरज की किरणों की तरह फैलती हैं उसे क्या कहते हैं? A hachures, B notchers, C suchers, D bichers. Answer hachures. Question tenth, पर्वतारोहण में रस्सी के सिरों पर और बीच में कौन सी गांठ का प्रयोग किया जाता है? ए सिरों पे बोलाइन, बीच में मैन हार्नेस। बी एक सिरे पर बॉलाइन, एक सिरे पर रीफ not, बीच में मैन हार्नेस। सी ए और बी दोनों। डी कोई भी गांठ लगा दो। आंसर सिरों पे बॉलाइन, बीच में मैन हार्नेस। क्वेश्चन एलेवेंथ, जब हल्की हवा चल रही हो तो हवा की दिशा कैसे पता करें? ए सूखी घास से, बी मिट्टी से, सी अंगूठे को गीला करके, डी ऊपर के सभी।
आंसर ऊपर के सभी। क्वेश्चन ट्वेल्थ, सप्तऋषि को और किस नाम से जाना जाता है? A plough, B Big Dipper, C both A and B, D या तो ए या तो B. Answer both A and B. Question thirteenth, आसमान में बाकी सितारे घूम रहे हों तो कौन सा तारा फिक्स रहता है? ए ध्रुव तारा, B Saptarishi, C Orion, D Big Dipper. Answer Dhruv Tara. Question fourteen, दक्षिणी गोलार्ध में रात के समय दिशा ज्ञात किस तारा समूह के द्वारा की जाती है? ए सप्तऋषि, बी दक्षिणी क्रॉस, सी ए और बी दोनों, डी पूर्वी क्रॉस। आंसर दक्षिणी cross. Question fifteenth, Orion star के समूह में जो बेल्ट की आकृति बनाते हैं उसका सही क्रम है? आंसर ए जूलू जनजाति, आकृति का नाम इंगोलुबु। बी जनजाति मसाई, आकृति का नाम तीन कुंवारी है जिनका पीछा तीन कुंवारी बड़ी लड़कियां कर रही हैं। क्वेश्चन सिक्सटीन, हेयर्स का मतलब क्या है? ए खरगोश, बी बाघ, सी सांप, डी भेड़िया। आंसर खरगोश। क्वेश्चन सेवनटीन, हाउंड्स का क्या मतलब है? ए शिकारी कुत्ता, बी भेड़िया, सी लोमड़ी, डी खरगोश। आंसर शिकारी कुत्ता। क्वेश्चन एटीन, हेयर हाउंड्स किस खेल से संबंधित हैं? ए मानचित्र का पालन करें, B mountain scouting, C track पर, डी राशि गश्त। Answer mountain scouting. Question nineteen, लाल भारतीय लाठी को आपस में जोड़कर बनाए गए वाहक पर अपने टीम और उपकरणों को ले जाने के लिए उपयोग किया जाता है। इसे कहा जाता है ट्रेवॉइस, क्रेवॉइस, प्लेवॉइस, न्यूवॉइस।
Answer travois. Question twentieth, A Thompson Seton ने कौन सी किताब लिखी? A the book of woodcraft, B the book of scoutcraft, C the book of leadership, D the book of scouts. Answer the book of woodcraft. अध्याय सेकंड, बाहरी कार्यवाही, Kathanak सिक्स, समुद्री तथा हवाई scouting. Question first, sea scouting में खेल शामिल हैं। A smugglers, B whale hunt, C A और बी दोनों। आंसर ए और बी दोनों। क्वेश्चन सेकंड, व्हेल हंट खेल में पेट्रोल लीडर किस रूप में होता है? A captain, B bowman, C remainder, D none of the above. Answer captain. Question third, whale hunt खेल में सेकंड पेट्रोल लीडर किस रूप में होता है? A captain, B leader, C bowman, D remainder. Answer bowman. अध्याय सेकंड, बाहरी कार्यवाही, Kathanak सेवन, संकेत तथा आदेश। मैफकिंग के युद्ध में scouts किस तरह की जानकारी बेडन पावेल को देते थे? ए पुरुषों सेना, बी घोड़ों, सी बंदूकें, डी ऊपर के सभी। आंसर ऊपर के सभी। क्वेश्चन सेकंड, फायर्स को सिग्नल के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है? A yes, B no. Answer yes. Question third, दिन में सिग्नल भेजने के लिए किस टाइप की आग का इस्तेमाल किया जाता है? ए धुआं, बी ज्योति, सी ए और बी दोनों, डी कोई नहीं।
आंसर धुआं। क्वेश्चन फोर्थ, स्मोक सिग्नल में धीमी क्रम में तीन बड़े कश का क्या तात्पर्य है? ए खतरा, बी रैली यहाँ आए, सी थम जाओ, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर खतरा। क्वेश्चन फिफ्थ, स्मोक सिग्नल में छोटे कश का मतलब? ए खतरा, बी रैली यहाँ आए, सी थम जाओ, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर रैली यहाँ आए। क्वेश्चन सिक्स, स्मोक सिग्नल में धुएं के एक निरंतर स्तंभ का अर्थ है? ए खतरा, बी रैली यहाँ आए, सी थम जाओ, डी इनमें से कोई नहीं। आंसर थम जाओ। क्वेश्चन सेवेंथ, उस स्काउट ऑफिसर का नाम बताओ जिसने अमेरिकी गृह युद्ध में मार्स अल्फ़ाबेट से अपने साथियों को सिग्नल पहुंचाया और बीस हज़ार लोगों की जान बचाई। A Captain Clory, B Captain Jigsaw, C Captain Peterson, D Captain Steve. Answer Captain Clory. Question eighth, Morse signalling में किन तरीकों से सिग्नल भेजा जा सकता है? A dots and dashes, B flags, C sounds and flashes, D all of the above. Answer all of the above. Question ninth, Morse signalling में ई और टी से क्या तात्पर्य है? ए रिसीविंग स्टेशन ने शब्द को सही ढंग से पढ़ा है, बी भेजने वाले स्टेशन ने सही भेजा है, सी रिसीविंग स्टेशन को समझ नहीं आया, डी हम आ रहे हैं। आंसर रिसीविंग स्टेशन ने शब्द को सही ढंग से पढ़ा है। क्वेश्चन टेंथ, सीमाफोर विधि में कॉलिंग अप सिग्नल को क्या दर्शाएंगे?
Answer V E dash V E dash V E और A A A A. Question eleventh, semaphore method जब रिसीविंग स्टेशन रेडी है मैसेज रिसीव करने के लिए कौन सा सिग्नल भेजेंगे? Answer K. Question twelfth, semaphore method जब रिसीविंग स्टेशन रेडी नहीं है मैसेज रिसीव करने के लिए, इंतज़ार करने के लिए कौन सा सिग्नल भेजेंगे? Answer Q. Question thirteenth, semaphore विधि में प्राप्त करने वाला स्टेशन संदेश प्राप्त सिग्नल के साथ उत्तर देता है। Answer R. Question fourteenth, semaphore method आप संदेश संकेत का अंत भेजकर एक संदेश समाप्त करते हैं। Answer A R. Note, semaphore method में रिसीविंग स्टेशन ने शब्द को सही ढंग से पढ़ा है, ए और सी से दर्शाएंगे।